इसलिए कि कब हमारी जंता की समस्या क्या होगा नहीं होगा उनको क्या हमको कहना है इसलिए मैं सोता हूं तो तकिये के बीच रखता हूं और बाथरूम जाता हूं तो बाथरूम में भी अपने मुवाइल को ले जाता हूं इसलिए कि बाथरूम में तुकि हमारे पास तो सरका पोबार चपर नहीं नहीं दिया है यहां देखिए जो है कि 20 वह कि जनता बैठे हुए सारे लोग आए हुए है अब हम उनको चाय पिलाना है उनको नास्ता कराना है फूखे अगर कोई आ गया उनको टाइम मर गया तो यहां हमको रोटी दूगों किलाना है तो पंचाई समीति के जो बैठक में जो हम लोगों को बुलाया जाता है हम लोग सदन के सदस्ट हैं तो उसको बोलने के लिए हम लोगों को समस्या करते हैं इसमें कितनी सचाई है तो मुख्या जी जब हम आ रहते तो कुछ लोगा यह भी कहना है एक मुख्या जी अगर बातरूम जाते हैं तो फूर लेकर जाते हैं यहां भी होते हैं कॉल सिब करते हैं और कहीं तो यह परिवार से आते हैं एक मध्यम बर के किसान के बेटें हैं मेरा जो जन्म हुआ है किसान घर में हुआ है और यहां किसान और मजदूरों की आवादी है इसलिए उनका जो नेचर है जो उनका बैवहार है जो उनको रहन सान है उस रहन सान से मैं भी अब गतूर उसके बीच रहता हूं तो हमको मानना है कि जब तक के जनता की समस्या हम रा पंचाई समीति के पहला बैठक हम लोगों को हुआ, उसमें हम कमीटमेंट किया है, हमने विरोध किया है, और अगले बार ये भी कहा है कि अगर इस तरह की बैठक हुई, तो आने वाला बैठक में हम विरोध करके बैठक होने नहीं देंगे, चुकि पंचाई समीति की जब बै पदाधिकारी लोग उपस्तित नहीं थे, चूकि पंचायत में हमको लोग चून करके जो भेजा है, और मीनी सदन का बैठक होता है, तो पंचायत की जो छोटी-छोटी समस्या है, वो हमको सदन में रखना है और पारित कराना है, जब सभी विवाग के करमचारी और पदाधिक आएंगे, अपदाधिकारी इसको मानने के लिए तयार नहीं होगा, उसको जानने के लिए तयार नहीं होगा, उसको धरातल पर आकर के जांच करने वाला नहीं होगा, तो हमारी जनता की समस्या नहीं निरान होगा, इसलिए हमने कहा है, कि आगले बार पंचायत समीति के बै तो उसको सारे मुख्या लोग मिल करके हम लोग वहिस्कार करेंगे और जिला अधितारी से भी मैं मांन करता हूँ कि छोटी छोटी सामस्या को सुनने के लिए पंचाई समीती के जो भैठत में जो हम लोगों को बोलाया जाता है, हम लोगों समस्या कहने के लिए, हम लोगों को समेच दिया जाना चाहिए इसलिए कि कब हमारी जंता की समस्या क्या होगा नहीं होगा उनको क्या हमको कहना है इसलिए मैं सोता हूं तो तकिये के बीच रखता हूं और बाथरूम जाता हूं तो बाथरूम में भी अपने मॉवाइल को ले जाता हूं इसलिए कि बाथरूम में तुकि हमारे पास तो सरका उस तरह का तो हम लोगों को बेतन चाइख रूपया थेंता पूंप प्रूपया पैमेंट में तो पूंब आदमी चाय पी जाता है यहां देखिए अभी जो है कि बीश हो जो है कि यहां कि जनता बैटे हुए वे सारे लोगा आये हुए है अब हम उनको जाह पिलाना है उनको बूखे अगर कोई आ गया उनको टाइम मर गया तो यहां उनको रोटी दूगो खिलाना तो इस फचीस सो रूपया का को मुराद नहीं है पचीस सो रूपया देता है सरकार तो देते रहें पंचाईती राज विभाग और अपने जो मंत्री जी है समराड जी क्या कहना चाहिए हमारे चैनल के माधेम शोन तक आप विभाग क्या रखना चाहिए मैं सरकार के मंत्री और खास करके पंचाईती राज मंत्री मानिये समराड चोदरी दी से मैं कहना चाहता हूं कि आप हमारे विभाग यानि पंचाइती राज विभाग के मंत्री हैं मैं आपसे आगरह करता हूं कि पंचाइत के अंदर पंचाइत के अंदर जितने भी विभाग हैं उस विभाग से जितने भी संबंदत करमचारी और पदाधिकारी हैं पंचायत के प्रतिनिधी और पंचायत के खास करके मुखिया पर जिम्मेवारी है तंधों पर जिम्मेवारी है पंचायत का उसका समस्या निदान करने में कोई परसानी नहों यहां ब्लॉग से लेकर के जिला मुख्याले तक जो पदाधिकारियां को दोवारा जो समस्या कोई जो है निर्देश दिया जाना चाहिए मन्यमंतरी जी के दौरा पंचाइटी राजबिवाग के नुसार गहार मुख्या जी पर चर्चा चे पांगे को जिसाओ फिडुट करेंगे जैसा की तमाम чार पांच मुख्या का जो है की मिकिर दी गई है तो भीं जाना जाएंगे कुछ और कहना चाहरे तो